साथियों नमस्कार। आज की वीडियो में मैं आपको सितंबर महीने में हमें गन्ने की खेती में क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। बहुत सारे किसान साथी कहते हैं कि हमने ये खाद लगा दिया, वो खाद लगा दिया, लेकिन हमें इसके रिजल्ट देखने को नहीं मिले हैं। तो मैं उन किसान साथियों से कहना चाहता हूँ कि कोई भी खाद अगर आप गन्ने में लगा रहे हैं तो गन्ने के संपूर्ण व्यवस्था पर कोई भी खाद काम नहीं करता, वो एक पर्टिकुलर सेगमेंट में काम करता है। तो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कि कौन सा खाद लगा के आपको किस सेगमेंट में ज़्यादा अच्छी तरक्की देखने को मिलेगी, ज़्यादा अच्छी ग्रोथ देखने को मिलेगी। तो आज की वीडियो खासकर इसी टॉपिक पर है कि आपको सितंबर महीने में क्या खाद डालकर क्या लाभ देखने को मिल सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि गन्ने को मजबूत बनाने के लिए हमें कौन सा खाद लगाना चाहिए। तो उसके लिए हमें ferrous sulphate यानी हरा कसिस, ठीक है, ये अपने खेत के अंदर डालना चाहिए आठ से दस किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। आठ से दस किलोग्राम प्रति एकड़ अगर हम गन्ने में ferrous sulphate या हरा कसिस डाल रहे हैं तो उससे हमारे गन्ने के अंदर लोह पोषक तत्वों की पूर्ति हो जाती है और उससे हमारे पौधे के ऊपर अगोला भाग सफ़ेद दिखाई नहीं देता, पीला ज़्यादा दिखाई नहीं देता है। ferrous sulphate के अंदर सल्फर की मात्रा भी होती है तो ये सल्फर की भी काफ़ी हद तक पूर्ति करने में सक्षम होता है। साथियों, दूसरा प्रोडक्ट क्या है, यहाँ पर हम बात करेंगे calcium nitrate या calcium chloride की। तो देखिए, calcium nitrate अगर आप लगा रहे हैं गन्ने की फसल में तीन किलोग्राम प्रति बीघा से लेकर पाँच किलोग्राम प्रति बीघा तक, यानी पंद्रह किलोग्राम से लेकर पच्चीस किलोग्राम प्रति एकड़ तक आप आसानी से डाल सकते हैं। और अगर आप calcium chloride लगा रहे हैं तो यहाँ पर आप तीन किलोग्राम प्रति एकड़ से लेकर छः किलोग्राम प्रति एकड़ तक लगा सकते हैं calcium chloride को। दूसरा पॉइंट है यहाँ पर कि सल्फर खाद। तो सल्फर खाद आप जब भी आप लगाने जाएं तो देखिए, सल्फर खाद चौथे नंबर का सबसे महत्वपूर्ण खाद है आपके यूरिया, डीएपी, पोटास के बाद में। तो सल्फर का बहुत ज़रूरी काम है गन्ने के अंदर, इसलिए आपको सल्फर ज़रूर लगाना चाहिए। सल्फर की मात्रा आप छः किलोग्राम प्रति एकड़ तक आसानी से लगा सकते हैं अगर वो दानेदार फॉर्म में है, ठीक है। अगर आप पाउडर फॉर्म में लगा रहे हैं तो दो से तीन किलोग्राम प्रति एकड़ तक जरूर डालें, इससे आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। साथियों, बोरॉन खाद क्या है, तो देखिए बोरॉन में बहुत सारे किसान साथी यहाँ कंफ्यूज रहते हैं। मैंने कई वीडियोस में सुहागा बोला है उसको, तो सुहागा आपको पंसारी की दुकान से बड़ी आसानी से मिल जाता है और वो पचास से साठ रुपये किलो प्रति किलो के हिसाब से मिल जाता है। हम परचेज करते हैं तो साढ़े चार सौ से पाँच सौ रुपये प्रति किलो वो मिलती है। तो साथियों, आप एक चीज़ का विशेषकर ध्यान रखें कि अगर आप सुहागे को पीस के बारीक यूज़ करते हैं अपने गन्ने की फसल में, तो आप स्प्रे के माध्यम से यूज़ मत करिए, उसे सिर्फ खाद में मिला के यूज़ करिए, उसके आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब का उसे आप डाल सकते हैं, ठीक है। तो इससे आपको रिजल्ट क्या देखने को मिलेंगे कि आपका पैसा एक तो ज़्यादा वेस्ट नहीं होगा, ज़्यादा खर्च नहीं होगा, दूसरा आपको रिजल्ट प्रॉपर मिल जाएंगे।
अब बात करते हैं कि यहाँ पर ये खाद काम क्या करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले बात करता हूँ मैं बोरोन खाद की कि बोरोन क्या काम करता है। तो बोरोन आपके गन्ने के ऊपर जितना भी छिलका होता है उस छिलके को मजबूती देने का काम करता है। तो उससे क्या लाभ देखने को मिलेंगे कि जो हल्का कीड़ा होगा वो आपके गन्ने में आसानी से प्रवेश नहीं कर पाएगा, जल्दी से वो गिड़ार उसमें एंट्री नहीं कर पाएगी। इससे आपके पौधे को बहुत मजबूती देखने को मिलेगी, ठीक है। दूसरा पॉइंट है कि बोरोन हमारे पौधे के पाचन तंत्र पर काम करता है बहुत ज़बरदस्त तरीके से। तो जितना भी गन्ने ने खाद या जो भी चीज़ें एब्जॉर्ब करी होती हैं उनको पचाने का काम, उसको पोषण देने का काम बोरोन करता है। इसलिए बोरोन का उपयोग हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या है यहाँ पर, सल्फर। तो देखिए, सल्फर में बहुत सारे किसान साथी कहते हैं हमने सल्फर लगाया तो हमारी फसल में कोई रिजल्ट देखने को नहीं मिला। साथियों, सल्फर ऐसा नहीं है कि वो सल्फर पौधे के हरापन को बहुत ज़्यादा बढ़ा देगा, काला कर देगा या ऐसा वैसा वैसा कुछ नहीं होगा। सल्फर जब आप लगाएंगे तो पौधे में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया ठीक होगी, फंगस अगर हल्की फुल्की है वो ख़त्म हो जाएगी। दूसरा, जब आप सल्फर लगाएंगे तो गन्ने में जो पानी होता है, ठीक है, जो आपके जुलाई और अगस्त में बरसात के मौसम में गन्ने ने पानी एब्जॉर्ब किया होता है उसको रस में कन्वर्ट करने का काम सल्फर करता है बहुत तेज़ी से। और जब आप सल्फर लगा देंगे तो आपके गन्ने की जो मिठास होगी वो बढ़ जाएगी, ठीक है। इसका बहुत बड़ा लाभ आपको देखने को मिलेगा कि गन्ना आपका समय पर तैयार हो जाएगा बहुत अच्छे वजन के साथ में। दूसरा पॉइंट क्या है कि हल्की फंगस को ख़त्म कर देता है, तो पौधे में जो भी विकास रुक जाता है कई बार फंगस के कारण वो ख़त्म हो जाता है। अब बरसात ख़त्म हो गई है तो हल्की फंगस पौधे की जड़ों पर आ जाती है, सल्फर अगर लगाओगे तो उससे वो हट जाएगी और पौधे का विकास जो है वो रेगुलर होता रहेगा। अगला पॉइंट है calcium nitrate या calcium chloride. साथियों, अगर कैल्शियम का आप यूज़ करते हैं तो गन्ने की ठोस जो मजबूती है वो बढ़ेगी, गन्ना ठोस रहेगा, आपका वजन कम नहीं होगा। आपने कोई भी जिब्रेलिक एसिड या कोई भी किसी भी टाइप का एक यहाँ पर हार्मोन दे दिया पौधे को, ठीक है, तो हार्मोन देने से पौधे की लंबाई मोटाई बढ़ सकती है, लेकिन हार्मोन देने से पौधे के अंदर जो एनर्जी होनी चाहिए वो एनर्जी नहीं होगी। आप एक चीज़ का यहाँ पर अपने माइंड में विचार कर सकते हैं कि एक तो आपको किसी ने एक गिलास दूध पिला दिया तो आपको उससे हल्की सी एनर्जी मिली, ठीक है। दूसरा, किसी ने आपको आपका दिमाग पकड़ के ऐसे घुमा दिया, दूसरी डायरेक्शन में मुड़ जाओ, ठीक है, आप उधर की डायरेक्शन में मुड़ गए और किसी ने आपको धक्का दे दिया आगे को, तो आप तेजी से चल तो जाओगे और मुड़ जाओगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको एनर्जी मिल जाएगी। आपकी जो एनर्जी है वो उसी को यूज़ करके आगे बढ़ाया जाएगा। तो आप हार्मोन को ऐसे समझें कि हार्मोन सिर्फ आपके पौधे को डायरेक्शन देता है, एनर्जी नहीं देता। इसलिए और कैल्शियम, सल्फर, और ferrous sulphate, ये क्या है? ये पौधे को एनर्जी देते हैं, या डायरेक्शन नहीं देते, ये एनर्जी देते हैं, तो पौधा अपने आप स्वतः ही बढ़ता रहता है। अब अगला पॉइंट क्या है, यहाँ पर हम यूज़ करते हैं ferrous sulphate, ठीक है। ferrous sulphate या हरा कसिस, हरा कसिस आपको किसी भी परचून की दुकान से मिल जाएगा, वहाँ पर आप बीस रुपये किलो आसानी से ले सकते हैं और इसके रिजल्ट तगड़े हैं, ठीक है। ferrous sulphate जब भी आप लेंगे तो वो आपको कीटनाशक की फर्टिलाइज़र की दुकान से, किसी खाद बीज की दुकान से ही मिलेगा, ठीक है। और उसके रिजल्ट जो हैं वो कंपनी के द्वारा पैकिंग करी हुई है, आप उसमें देख सकते हैं कि कैसे रिजल्ट आपको मिल रहे हैं। साथियों यहाँ पर अगर बात करूं मैं ferrous sulphate की, तो ferrous sulphate आपके गन्ने के अंदर जितना भी वजन होता है, वजन बढ़ता है, उस वजन को बढ़ाने का काम करता है। अगर आप गन्ने के ठोसपन को देखेंगे तो फेरस लगने के बाद में उसमें अलग ही ठोसपन नजर आएगा, आपके गन्ने का वजन कम नहीं होगा, चाहे उसे फरवरी में या मार्च में कटाई आप करें। आपने देखा होगा जिब्रेलिक एसिड लगे हुए गन्ने का वजन कम हो जाता है फरवरी मार्च में, लेकिन जो कैल्शियम और फेरस और सल्फर से बढ़ा हुआ वजन होता है ना, वो धीरे से कम नहीं होता। आपके मार्च अप्रैल में भी कटाई करोगे तो उसमें भी वजन प्रॉपर निकलेगा, ठीक है। तो ये काम होता है आपका ferrous sulphate, सल्फर और यहाँ पर कैल्शियम का। अगले पॉइंट की अगर मैं बात करूँ कि यूरिया खाद हमें क्यों देना चाहिए इस समय पर, तो देखिए यूरिया खाद में नाइट्रोजन की मात्रा होती है। हमें भर भर के बैग यूरिया खाद लगाने की ज़रूरत नहीं है। मात्र 6 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब का यूरिया खाद हमें पानी के साथ घोल बना के अपने गन्ने को देना है और इसे हम रेगुलर 10 से 15 दिन की अवस्था पर देते रहें। पता है क्यों देना है? इसलिए देना है, आपने देखा होगा कि बरसात के मौसम में तो गन्ना जितना बढ़ता है बढ़ता ही है, लेकिन बरसात के बाद के समय पर गन्ने की बढ़वार तेजी से होती है, ठीक है, तेजी से गन्ना बढ़ता है और इसी समय पर हम उसको खाद नहीं देते, है ना, हम उसे पानी के सहारे ही छोड़ देते हैं। लेकिन खाद देना यहाँ पर इसलिए ज़रूरी होता है कि पौधे को अब ज़रूरत है, इसलिए हमें यहाँ पर यूरिया खाद के साथ में 6 किलोग्राम यूरिया के साथ हमें लगभग डेढ़ किलोग्राम ferrous sulphate मिक्स करना है, उसके साथ में हमें डेढ़ किलोग्राम सल्फर मिक्स करना है और चूना, अगर चूना ले रहे हैं तो तीन किलोग्राम चूने का पानी मिक्स करें और अगर calcium chloride मिला रहे हैं तो डेढ़ किलोग्राम calcium chloride उसके साथ घोल बना लें और अगर आप calcium nitrate मिक्स कर रहे हैं तो तीन किलोग्राम से पाँच किलोग्राम तक calcium nitrate का घोल आप बना सकते हैं, ठीक है। इस घोल को बना के आप अपने पौधे में हर पंद्रह दिन के अंतराल पर दीजिए, इससे आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। अगली बात, यहाँ पर अगर आपको बोरोन लगाना है तो बोरोन में आप यहाँ लगभग 400 ग्राम से लेकर 600 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से घोल बना के दे सकते हैं। और अगर आप बुरकाव करना चाहते हैं तो बुरकाव में यूरिया 35 किलोग्राम आपको लेना है, उसके साथ में अगर आप ferrous sulphate ले रहे हैं तो 6 किलोग्राम ferrous sulphate. और तीसरा पॉइंट यहाँ पर सल्फर का मैं बताने जा रहा हूँ, सल्फर आपको 5 से 6 किलोग्राम दानेदार लेना होगा। अगर पाउडर वाला ले रहे हैं तो 2 किलोग्राम से 3 किलोग्राम पाउडर वाला लेना होगा।
अगला पॉइंट है यहाँ पर, अगर आप बोरॉन मिक्स कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको 600 ग्राम बोरॉन लगाना होगा। अगर आप ले रहे हैं कैल्शियम की बजाय चूना अगर डालना चाहते हैं तो आप यहाँ पर 6 किलोग्राम चूना डाल सकते हैं, बुझा हुआ चूना भी ले सकते हैं। अगर खड़ा चूना लेते हैं तो उसमें पानी के छींटे ज़रूर लगा लें जिससे कि वो ठंडा हो जाए। ठंडा होने के बाद लगाएंगे तो उसके ज़्यादा अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर मैं आपको humic acid का काम बताने जा रहा हूँ। बहुत सारे किसान साथी कहते हैं humic acid मार्केट में हमने इस नाम से लिया, उस नाम से लिया, तो मैं आपको मार्केट की एक सच्चाई बताने जा रहा हूँ humic acid को लेकर कि मार्केट के अंदर 500 ब्रांड के प्रोडक्ट, ठीक है, humic acid ही है, वो अलग-अलग नाम से पैकिंग करके, चाहे वो लिक्विड फॉर्म में है, चाहे वो पाउडर फॉर्म में है, चाहे वो किसी दूसरे रूप में है, आपको बेचा जा रहा है। और आप वहाँ पर नए-नए नामों से प्रोडक्ट को परचेज करके ले आते हैं और लगा देते हैं कि हमने ये टॉनिक लगा दिया, ये माइक्रो न्यूट्रिएंट है, ये, ये न्यूट्रिएंट हो गया, ये, ये न्यूट्रिएंट है। साथियों, इस चीज़ से बचो, ठीक है। humic acid को एक नाम से जानो कि वो humic acid है, ठीक है। humic acid में 98% मात्रा अगर आपको लग रही है तो 98% पाउडर वाला लाओ, उसका घोल आप तैयार कर लो, अपने घर पे लाके तैयार करो। कम से कम ये तो पता होगा आपको कि मैंने इतनी मात्रा इसके अंदर डाली है, ठीक है। 600 ग्राम humic acid का घोल बनाओ एक एकड़ ज़मीन के लिए, और उस घोल का अगर आप उपयोग करना चाहते हैं लिक्विड की तरह से, तो आपने जो पहले साल्ट बनाए थे सभी के सभी, उनमें ही humic acid को 600 ग्राम को मिक्स कर लो और अपने खेत में दे दो। humic acid काम क्या करता है, आपके खेत के अंदर जितना भी खाद, माइक्रोन्यूट्रिएंट या जो भी पड़ा हुआ है न्यूट्रल अवस्था में जो पौधे को नहीं मिला, उसे एक्टिवेट करने का काम humic acid करता है। आपके पौध, आपकी मिट्टी के अंदर जो भी केमिकल ज़्यादा मात्रा में पड़े हुए हैं उनको पौधे को अवेलेबल कराने का काम humic acid करेगा, ठीक है। इसलिए humic acid आपको ज़रूर लगाना चाहिए। आपकी मिट्टी को रिफाइन करने का ज़बरदस्त काम humic acid करता है, इसके रिजल्ट आपको ज़रूर देखने को मिलेंगे। आपके पौधे में हरापन humic acid से बहुत ज़बरदस्त देखने को मिलेगा, ठीक है। और आप अगर इसे 2 से 3 बार लगाएंगे तो आपकी पूरी फसल में हरापन बहुत गजब का देखने को मिलेगा। आप इसका उपयोग करके अच्छे रिजल्ट ले सकते हैं। साथियों, आशा करता हूं आप इन प्रोडक्टों के काम जान चुके होंगे कि कौन सा प्रोडक्ट किस काम में आएगा और इनकी मात्रा आपको पता चल गई है, चाहे बुरकाव करने में है, चाहे लिक्विड बना के यूज़ करने में है, आप खाद के साथ में किस टाइप से दे सकते हैं ये आपको पता चल चुका है। सितंबर से लेकर अक्टूबर के महीने तक आप ये काम ज़रूर करें और इनके रिजल्ट लें, ठीक है। आप किसी भी हार्मोन के भरोसे ना रहें, आप उनमें मजबूती वाले प्रोडक्ट लगाएं जिससे आपका खेत भी सही रहे और आपकी फसल भी अच्छी हो, ठीक है। आशा करता हूं जानकारी आपको ठीक लगी होगी। फिर भी अगर कोई कमेंट क्वेरी हो तो कमेंट में ज़रूर पूछिएगा, मैं रिप्लाई करूंगा। और अगर आपको सही लगती है ये वीडियो तो दूसरे साथियों को शेयर ज़रूर किया करें जिससे कि वो भी इसका लाभ उठा सकें।